नमस्कार दोस्तों, तीन में से ऑनलाइन क्लास स्टार्ट कर रहा हूँ, online palmistry course Zoom app पर। जिस व्यक्ति को इंटरेस्ट है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप नंबर होगा, उस पर संपर्क करें, आपको पूरी कोर्स की जानकारी मिल जाएगी। इनकी आयु 33 इयर्स प्लस सिक्स मंथ के आसपास हो चुकी है। इनके कुछ सवाल है, बाकी के जो सवाल है उसका जवाब आसानी से मिल जाएगा, इनका भी मिलेगा। कर्ज ज़्यादा हो गया है वो मैं बताऊंगा कब तक रहेगी स्थिति इस तरह की और कैसे कैसे जीवन चलेगा। विदेश सेटलमेंट कब तक, दो जगह पर चांसेस है, वो मैं क्लियर कट बताने की कोशिश करूंगा आपको वीडियो में। फैमिली इश्यू है, आपका जुपिटर माउंट बहुत अच्छा है, ये केवल अभी एक rahu rekha ने, बड़ी rahu rekha ने काटा है, इसके लिए आपको इस तरह का पेन आ रहा है। ये rahu rekha जैसे पूरी हो जाएगी, मुझे नहीं लगता फैमिली इश्यू आपके जीवन में रहना चाहिए। बहुत बड़ी rahu rekha ने वर्तमान में आपको काटा हुआ है। बाकी के बहुत सारे सवाल जो पूछे होंगे, नहीं पूछे होंगे, उनके भी जवाब आपको मिल जाएंगे। जब किसी व्यक्ति की दो उंगलियां ऊपर की तरफ हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता है वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है। ऐसे लोगों को किसी को पूछ पूछ कर काम करना चाहिए। ये पाम रेक्टेंगल भी है और साथ में चौड़ाई लिए भी है, तो ऐसे लोग मेहनती भी होते हैं और सेल्स और मार्केटिंग में एक्सपर्ट भी होते हैं। अंगूठा मोल्ड हो रहा है तो ऐसे लोग मित्रतापूर्ण व्यवहार होती है, चुटकी बजाकर इनके मित्र बनते हैं और अच्छा खासा समय मित्रों में भी गुजरता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो कार्य के प्रति इधर उधर ध्यान भटकता है। सेकंड फैलेंज नॉर्मल है, लॉजिक के साथ और तथ्यों के साथ अपनी बात नहीं रख पाते होंगे। और मध्यम मांसल है हाथ के मुकाबले, तो कभी-कभी स्ट्रांग एटीट्यूड लेते होंगे, कभी नॉर्मल रहते होंगे। उंगलियां बहुत छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है और फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं। और ये उंगली फर्स्ट फैलेंज तक पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, यानी जुपिटर की उंगली से बड़ी पहुंच रही है, तो ऐसे लोग हिम्मती स्वभाव के होते हैं। जेब में पचास हज़ार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आसानी से लेते हैं। और जो कर्ज का भी आपने बताया वो rahu rekha की वजह से भी हमें फाइनेंशियल लॉस जाता है और आपकी धन रेखा में भी डिस्टर्बेंस है। छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, इन सारी वस्तुओं में व्यक्ति कमज़ोर होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं।
बुध पर्वत पर बहुत सारी खड़ी लाइन, ये बुढ़ापे में व्यवस्थित इनकम देगी और बुध पर्वत अपने आप में उभार है, तो ऐसे लोग सुंदर होते हैं, बिजनेस सेंस होता है इनमें, दो चार भाषाओं के जानकार होते हैं, बोलने ना आए तो समझ में तो ज़रूर आती है। यहाँ पर यश साइन भी है, तो जीवन में यश भी प्राप्त होगा इनको। एक ट्रायंगल है, ये व्यक्ति को सेटिस्फाइड लाइफ देता है जीवन में और मन की इच्छाएँ पूरी करता है। अब इनके सन माउंट पे बहुत ज़्यादा मेहनत तो की नहीं इन्होंने सन माउंट के लिए। ये कह रहे थे कि मुंबई ऑफिस में आऊँगा मैं, मेरा आना जाना होता ही है, आप वीडियो बना दीजिए। ये यहाँ पर एक क्लियर कट नज़र आ रही है मुझे साइन, और एक यहाँ पर भी होने के चांसेस है इस जगह पर भी, पर ये उस लेवल की क्वालिटी दे नहीं पाए, यानी ज़्यादा मेहनत नहीं की इन्होंने। यह एक विद्या रेखा है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज की वजह से लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र आगे बढ़ेगी ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करेंगे। शनि पर्वत को देखने के लिए थोड़ा सा पाम ये टिल्टेड है, नॉर्मल है शनि पर्वत। शनि पर्वत नॉर्मल है, व्यक्ति मेहनती होता है। और जुपिटर माउंट भी इनका नॉर्मल है, ये थोड़ा सा टिल्टेड है पाम, पर क्लियर था इसके लिए मैंने सिलेक्ट कर लिया। तो जुपिटर माउंट में कोई प्रॉब्लम नहीं, काफ़ी अच्छा जुपिटर माउंट है। तो इन्होंने जो फैमिली इशू बताया ये rahu rekha की वजह से है, बाकी इस तरह के जुपिटर माउंट वालों को कोई बहुत ज़्यादा फैमिली प्रॉब्लम फेस नहीं करना होता। खाने के शौकीन होते हैं, सांसारिक और पारिवारिक जीवन अति उत्तम होता है, रिस्पेक्ट भी अच्छी मिलती है ऐसे लोगों को। ये सारे गुण जुपिटर माउंट की वजह से मिलते हैं। एक खड़ी लाइन है, ये व्यक्ति को कैसा भी समय जाए नाम खराब होने नहीं देती। ये एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट इसका है।
और एक रेखा, दो रेखा, तीन रेखा, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह की मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारे गुण व्यक्ति को इन लाइनों के द्वारा मिलता है। अंदरूनी मंगल भी व्यवस्थित लगता है तो शारीरिक ऊर्जा व्यवस्थित होगी। और इनका बीमारी से रिलेटेड भी इशू था तो मुझे कोई ऐसा मेजर प्रॉब्लम हाथ पर दिख नहीं रहा। बाहरी मंगल काफ़ी उत्तम है, जब किसी से मिलेंगे एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। कितना बड़ा ट्रायंगल है, ऐसे लोग जीवन भर फॉरेन सेटल हो जाते हैं, जीवन भर। और ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर ही है, ये व्यक्ति को कवि बनाता है या foreign settlement करता है। और इस तरह की जीवन रेखा से जो लाइनें चलती ये भी एक संकेत है। सूर्य पर्वत की ओर देखने वाली लाइन है, ये भी foreign settlement शो करती है। अब इन्होंने उम्र बताई है कौन से समय में जा सकता हूँ, तो मैं जीवन रेखा पर आऊँगा तब इसका दो जगह पर चांसेस होता है वो मैं बताऊँगा। और चंद्र पर्वत अपने आप में उभार है, तो व्यक्ति को पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी वस्तुएं अच्छी लगती है, निर्णय शक्ति अच्छी होती है, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और बहुत अच्छे परचेसर होते हैं ये लोग। और अगर ये क्रॉस होगा यहाँ पर, ये ये भी क्रॉस है ही है, तो व्यक्ति को हमेशा डर लगता है जीवन में, मेरा क्या होगा, भय सताता अनजाना। ये चाहेंगे तो मैं इसका उपाय दे दूंगा। यहाँ पर देखें तो इस तरह की लाइन है, ये व्यक्ति को कभी ना कभी शेयर सट्टे में भी इंटरेस्ट दिलाएगी। और शुक्र पर्वत भी काफ़ी उत्तम है। इस तरह का शुक्र पर्वत हो तो अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये सारे लक्षण व्यक्ति में पाए जाते हैं। अब हृदय रेखा देखिए कितनी उत्तम है, पूरी जुपिटर से निकलकर ऐसे जा रही है। तो थोड़े से महत्वाकांक्षी होते हैं ये लोग, एक्सपेक्टेशन लेवल ज़्यादा होती है, प्यार का प्रदर्शन करने वाले लोग होते हैं ये लोग, और एक तरह के देवदूत होते हैं, सबका भला करना, किसी का बुरा नहीं करना, ये लक्षण इनमें पाए जाते हैं। और थोड़ी सी डार्क है हृदय रेखा तो आपाधापी लगी रहती है, पर्सनल लाइफ उत्तम तरीके से नहीं जी पाते ये लोग। और ये लाइनें जो है माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये फ्लट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है।
माइंड लाइन देखिए, पूरी यहाँ से जुपिटर से निकल कर अप टू एंड तक जा रही है। तो जब माइंड लाइन जुपिटर को टच कर गई तो ये अति महत्वाकांक्षी व्यक्ति की निशानी है। और साथ में यहाँ पर फोर्क बन रहा है, तो कम्युनिकेशन अच्छा होता है ऐसे लोगों का, और शार्प माइंड के होते हैं ये लोग, और काफ़ी बड़ी माइंड लाइन है, तो निरीक्षण शक्ति भी पावरफुल होती है और ज्ञान लेते ही रहते हैं जीवन में। और फोर्क काफ़ी सुंदर है। इनका डिसीजन पावर बहुत पावरफुल होता है, क्विक निर्णय लेने वाले लोग होते हैं, क्विक। पर यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट है, देखो ये दो उंगलियां ऊपर की तरफ है और ये शार्पनेस, तो दोनों अपने अपना रोल निभाते हैं। अब जीवन रेखा पर चलते इनका एक सवाल था, कर्ज वाले सवाल पे भी आऊँगा और वो धन रेखा पर आऊँगा तब। बाकी का इनकी जो जीवन रेखा है, जो वर्तमान का पेन है, वो इस लाइन ने इनके जीवन में सहनाई बजाई। और यहाँ पर जो वर्तमान में 33 में एक बहुत बड़ी rahu rekha ने काटा, 33 में इस रेखा की वजह से ये पेन में काफ़ी बड़ी rahu rekha है। और इसी शादी से लेकर यहाँ पर तीन लाइनें मुझे नज़र आ रही है, तो हो सकता है तीन लोगों की नियर एंड डियरर की डेथ, दो की तो हो चुकी होगी और एक की, या तो तीन की हो चुकी होगी या एक की बाकी है, दो में से कोई एक वस्तु हो सकती है अगर ये लाइनें टच करके ऐसे चले तो। पर 99% ये नियर एंड डियरर की लाइन है। फिर उन्होंने सवाल पूछा था कि मैं कब शिफ्ट हो सकता हूँ फॉरेन, तो एक एज 35 के आसपास आपके जीवन में बदलाव आएगा और एक ऐसा ही बदलाव 39 के आसपास भी लग रहा है। ये दो पीरियड में से कोई भी, या तो एज 35 में आप फॉरेन सेटल हो जाओगे या एज 39 में foreign settlement होंगे, सेटल हो जाओगे, चले जाओगे आप। और जिस तरह का कटबट नज़र आ रहा है तो मुझे नए 39 के आसपास ज़्यादा संकेत दिख रहे हैं।
ये दो पीरियड में बदलाव आता है, घर बदलता है, देश बदलता है, शहर बदलता है, व्यवसाय बदलता है या ऑफिस बदलता है। तो ये दो जगह पर में से कोई एक जगह पर होंगे सेटल। उसके बाद एक 41 के आसपास rahu rekha काटेगी। मैं अभी पूरे फोटोग्राफ पर ही चला जाता हूँ। एक 41 में भी rahu rekha काटेगी। फिर 43 एंड हाफ में एक rahu rekha काटेगी आपको। फिर हल्की सी rahu rekha मामूली सी 45 एंड हाफ में है। उसके बाद 49 में rahu rekha काटेगी और कोई नियर एंड डियरर की डेथ है। उसके बाद 53 में rahu rekha काटेगी छोटी सी, 56 में भी छोटी सी rahu rekha है, 60 में बहुत बड़ा ऑफशूट है, 63 में मध्यम ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ भी है, और 65 में भी एक छोटा ऑफशूट है। तो इस तरह की इवेंट आपके जीवन में होंगे। rahu rekha आएगी तब तकलीफ आएगी, कोई ना कोई रुकावटें आती है, इस तरह की कंडीशन बनती है। अब आपकी जो फेट लाइन पर है उस पर चलते हैं। एक कट लगा था एज 27 के आसपास, कोई पारिवारिक खर्चा आया होगा। उसके भी दो साल पहले कोई एक कट था, उसमें कोई आर्थिक नुकसान गया होगा। उसके बाद एक कट आपकी एज साढ़े पैंतीस के आसपास है। एक बड़ा कट आपकी उम्र 39 के आसपास है। हो सकता है यहाँ पर जॉब छोड़कर आप विदेश सेटल हो जाओ। फिर एक छोटा सा कट एज 48 के आसपास है और इतनी रुकावटें धन रेखा पर है जो गुजर चुकी है और दो आने वाली है, दो से तीन। केवल 39 का कट थोड़ा सा बड़ा है। यहाँ पर जॉब करते होंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जॉब चली जाएगी, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होगा। और बिजनेस करते होंगे तो भारी आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़ेगा आपको। तो अगर आपको खुद का भी कुछ काम करना हो तो आफ्टर 39 ही करना।
क्योंकि ये भी लाइन है, यहाँ से ही आपके जीवन में प्रोग्रेस भी चालू होगी, इसी जगह से थर्टी नाइन से। अभी आप थर्टी थ्री एंड हाफ के हो गए, आपको थर्टी नाइन तक का इंतज़ार करना ही है। हाँ, उसके बीच में जो धन रेखा है, और ये जब यहाँ से ये जीवन रेखा स्टार्ट होगी कि आपकी प्रोग्रेस भी इंक्रीज हो जाएगी, और इसी जगह से आपकी धन रेखा भी इम्प्रूव हो रही है। ये देखिए, यहाँ पर आपकी धन रेखा उत्तम नहीं है इस जगह पर, अप टू थर्टी फाइव या थर्टी फाइव एंड हाफ तक ये आपको कर्जदार बनाएगी, बनाएगी और बनाएगी, या जो पैसा आएगा वो खर्च हो जाएगा। फिर उसके बाद मुझे ऐसा लगता है एक छोटा सा मछली का निशान है यहाँ, अगर ये मछली का निशान होगा तो आप डेढ़ साल भरपूर पैसा कमाओगे, छत्तीस से लेकर साढ़े सैंतीस तक। फिर यहाँ से थोड़ी सी अच्छी हो रही है धन रेखा थर्टी सेवन एंड हाफ से, फिर थर्टी नाइन में कट लगेगा। या तो जॉब जाएगी या बिजनेस करते होंगे तो बड़ा आर्थिक नुकसान जाएगा। और इसी जगह पर हो सकता है ये जो बदलाव है इसी जगह पर आ जाए, और उसके बाद यहाँ से आपकी धन रेखा भी उत्तम हो रही है। फिर अप टू बुढ़ापे तक कोई प्रॉब्लम नहीं, यानी थर्टी नाइन तक। बीच में अगर ये मछली की साइन निकली तो ये काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस आपको देगी डेढ़ साल, नहीं तो आपका भाग्योदय थर्टी नाइन से आप समझ के चलिए। तब तक जैसा चलता है चलने दीजिए। थर्टी नाइन के बाद अति उत्तम प्रोग्रेस आपको होता हुआ जीवन में दिखेगा। एज थर्टी नाइन से भाग्योदय होगा, तो संघर्ष कर लीजिए। यहाँ पर देखिए ये क्लियर कट, किसी को भी स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकता है। छत्तीस या सवा छत्तीस से लेकर सैंतीस साढ़े सैंतीस तक ये fish sign नज़र आ रही है। अगर ये जो मैं आकलन कर रहा हूँ बारीक सी दिख रही है, फिर उसके बाद भी धन रेखा अच्छी है, पर जीवन रेखा यहाँ से बदलाव जो आएगा, यहाँ से ही आपके जीवन में फिर उन्नति दिखेगी आपको ज़्यादा। भाग्योदय थर्टी नाइन के बाद ही आपको होता हुआ दिखेगा। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।